नमस्कार कृषिवाय मंडियों बीट्स में एक बार फिर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है चलिए जान लेते हैं कि महारास्ट की मंडियों में 13 दिसंबर को क्या रहे है फसलों के दाम बाजरे से शुरुबात करते हैं तो एहमद नगर की मंडियों में बाजरे के दाम थे 1882 रुपए माले काओं की मंडियों में थे 2000 रुपए देवाला की मंडियों में थे 1550 रुपए सताना की मंडियों में थे 2480 रुपए मुंबई की मंडियों में थे 2500 रुपए अमलीर की 1651 पूने की मैं पूने की मैं अटथाइस सो रुपियाए बात करते हैं लैसुन की तो श्रीरामपुर की मैं लैसुन के दाम थे तीन हजारी कलियार की मैं तो और कारणजा की मंडी में थे 4,400 रुपए, रहता की मंडी में थे 4,300 रुपए, अमलीर की मंडी में थे 4,125 रुपए, एहमाद नगर की मंडी में थे 4,000 रुपए, माले काउं की मंडी में थे 4,025 रुपए, लातूर की मंडी में थे 4,500 रुपए, गंगापुर की मंडी में थे 3 5950 स्रूल paradigm और Mumbai दीटेटेट 6,000 रुपय भी बत करें मूंग की तो कारण जा की में मूंग के दाम थे 3830 रुपय राता की में में थे 5551 रुपय वसीम की में थे 5000 रुपय स्रुपय हइद मुर्वГ की में थे हमानी की में थे साथ हजार नासो बचासव रुपएं क्यों बात की जाए तो पुनी की मट में मट के दाम सब्सक्राइब हम अमलीर की में थे शूलह शुनलूक रूपए बूंबइ की में थे 27 registration plane कालमान की मोड़ी में में थे 1450 रुपए और देवाला की मंडी में थे 1572 रुपए प्यास की बात करें तो कुलापूर की मंडी में प्यास के दाम थे 1600 रुपए शिरीरामपूर की मंडी में थे 2200 रुपए सतारा की मेंड़ी में थे 2100 रुपए लासल गाउं की मेंड़ी में थे 2300 रुपए सताना की मेंड़ी में थे 2100 रुपए देवाला की मेंड़ी में 2400 रुपए रहाता की मेंड़ी में 2650 रुपए पुने की मेंड़ी में थे 1850 रुपए और कल्यान की मेंड़ी में थे 2150 रहता की मंडी में थे 1913 रुपए वसीम की मंडी में थे 1800 रुपए परतुद की मंडी में थे 1750 रुपए देवाला की मंडी में थे 1860 रुपए मुरम की मंडी में थे 1501 रुपए गंगापुर की मंडी में थे 1929 रुपए अकोला की मंडी में थे 1800 रुपए माजलकाओं की मंड में थे 2,122 रुपए साताना की मंडी में थे 1771 रुपए और अकोला की मंडी में थे 2750 रुपए किसान भायों यह थे आज के महारास्ट के मंडी अबडेट्स इसी तरह के और अबडेट्स के लिए बने रहे क्रिशी फाय के साथ धन्यवाद